Hello students, welcome back to my channel. This is Sonia Jain. तो बेटा आज हम करेंगे शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली से आई हुई worksheet number 19 class six के लिए। सब्जेक्ट हमारा विज्ञान है, डेट है इसकी बेटा चार दिसंबर और आज का टॉपिक है प्रकाश, छाया और परावर्तन। तो बेटा worksheet शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। तो चलिए worksheet स्टार्ट करते हैं। जब प्रकाश किरणें किसी वस्तु पर गिरती हैं तो वे टकरा कर उसी माध्यम में वापस आ जाती हैं। मतलब जब हमने पीछे worksheet में सीखा था कि प्रकाश की किरणें जो हैं सीधी जाती हैं, ठीक है, सीधी रेखा में सीधी रेखा में जाती हैं, ठीक है। तो जब ये किसी माध्यम से टकरा कर वापस आती हैं, ठीक है, तो प्रकाश की किरणों की इस प्रक्रिया को पराका, प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। तो जब ये टकरा कर, जैसे मान लीजिए यहाँ पर कोई वस्तु रखी है और प्रकाश की एक किरण टकराकर, हमें पता है प्रकाश की किरणें सीधे रेखा में गमन करती है, ठीक है, यहाँ से गई और इस वस्तु पर गिरी, ठीक है, इस वस्तु से गिरकर वापस यहाँ आई, ठीक है, तो इसे हम क्या कहते हैं, परावर्तन। प्रकाश के परावर्तन को समझने के लिए इस गतिविधि को करते हैं। अब इस प्रकाश के परावर्तन को समझने के लिए हम ये गतिविधि करेंगे। समतल दर्पण के आगे खड़े हो जाइए, अपने प्रतिबिंब को देखिए और निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। अब आप सबसे पहले क्या करिए, worksheet को यहीं पर स्टॉप कर दीजिए और सबसे पहले आप कहाँ जाएंगे, शीशे के आगे खड़े हो जाइए, ठीक है। और आपको क्या करना है, अब जो जो प्रश्न है उन प्रश्नों के उत्तर आपको देने हैं, ठीक है। तो चलिए पहला क्वेश्चन है, क्या आपका प्रतिबिंब और आपके शरीर का आकार एक ही है? तो देखिए आपके आ, क्या आपका प्रतिबिंब जो शीशे में आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, दर्पण में आपको जो दिखाई दे रहा है वो आपका शरीर का आकार और आपका जो आकार है वो एक ही है? बिल्कुल, इसका उत्तर आपको हाँ मिलेगा, है ना। ऐसा तो नहीं है ना कि हम तो छोटे दिखते हैं और शीशे में बड़े दिख रहे हैं, या हम बड़े हैं और शीशे में छोटे दिखते हैं, हम जैसे हैं वैसे ही दिखते हैं, ठीक है ना। अब अपने बाएं हाथ को ऊपर उठाइए, आपके प्रतिबिंब ने किस हाथ को उठाया? अगर हम बाएं हाथ को उठाएंगे तो हमारा बेटा कौन सा हाथ उठ रहा होगा, आप देखिए, तो ये दाएं हाथ को उठ रहा होगा, ठीक है, दाएं हाथ को। अब दो कदम पीछे की ओर चलिए, प्रतिबिंब का क्या होता है? अब आप दो कदम पीछे की तरफ चलना है, ठीक है। तो आप देखोगे कि जो वहाँ पर जो इमेज बन रही होगी, जो प्रतिबिंब बन रहा होगा, वो भी दो कदम और पीछे की ओर चला जाएगा। तो इसका उत्तर हम लिखेंगे, प्रतिबिंब भी दो कदम पीछे की ओर चला जाएगा, ठीक है, चला जाएगा, ठीक है। तो प्रतिबिंब भी दो कदम पीछे की ओर चला जाएगा, ठीक है बेटा। आगे देखिए, अब इस क्रियाकलाप को देखिए। अब नीचे एक क्रियाकलाप है, ये देखना है। जब महेश दर्पण के सामने खड़ा होता है, ये महेश है, यहाँ पर देख लीजिए, ये महेश है, ये दर्पण के सामने खड़ा है, ठीक है। तो वह एक आकृति देख सकता है जो उसी के समान दिखती है, इसे प्रतिबिंब कहते हैं। अब देखो यहाँ पर शीशे में दिख रहा है, ठीक है, दर्पण में इसकी एक आकृति दिख रही है जो इसी के समान दिख रही है, तो ये क्या है, उसकी क्या है ये प्रतिबिंब है उसका। तो जब प्रकाश सूर्य या बल्ब जैसे प्रकाश स्रोत से महेश पर गिरता है तो ये प्रकाश किरणें फिर से परावर्तित हो जाती है। तो जब प्रकाश की किरणें या बल्ब या कोई भी चीज़ हो, ट्यूबलाइट हो, कुछ भी हो, वो प्रकाश स्रोत से किससे गिर किस पे गिर रहा है? महेश पर गिर रहा है। तो ये प्रकाश किरणें फिर से परावर्तित होती है, जिससे एक प्रतिबिंब बनता है। जब ये परावर्तित किरणें महेश की आंखों पर प्रवेश करती हैं, ठीक है, तो वह अपने प्रतिबिंब को देख सकती है। मान लीजिए प्रकाश की किरणें महेश पे गिर रही है, महेश से परावर्तित होकर यहाँ जा रही हैं, यहाँ से आ, उसकी आंखों में आ रही हैं, ठीक है, तो तो महेश जो है अपना प्रतिबिंब देख पा रहा है। समझ में आया बेटा? देखिए क्या लिखा है, प्रकाश की किरणें किस पे पड़ रही हैं? स्रोत, मतलब प्रकाश की किरणें जो प्रकाश किसी भी स्रोत से हो, चाहे वो सूरज से हो या बल्ब से हो, किसी भी चीज से हो, किस पे गिर रहा है? महेश पे गिरता है। तो महेश पे ये गिरी किसकी? प्रकाश की किरणें, ठीक है। तो प्रकाश की किरणें परावर्तित हो गई, महेश की किरणें क्या हो जाएंगी? एक परावर्तित हो जाएंगी। हमने पढ़ा है ना कि जब ये सीधी रेखा में प्रकाश की किरणें गिरती हैं तो वो परावर्तित हो जाएंगी। मान लीजिए यहाँ से प्रकाश की किरणें गिर रही हैं तो ये परावर्तित हो जाएंगे यहाँ पर, ठीक है। परावर्तित होकर फिर ये परा ये परावर्तित होकर महेश की आंखों में पड़ेंगी, ठीक है। तो ये अपने प्रतिबिंब को देख सकता है। इसलिए इस गतिविधि को हम एक समतल समतल दर्पण में बने प्रतिबिंब की कुछ विशेषताओं का निरीक्षण करते हैं। अब यहाँ पर कुछ विशेषता हैं समतल दर्पण की, वो देखते हैं। प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार के समान है, मतलब कि जो प्रतिबिंब बनता है, जो भी हम शीशे में देखते हैं, समतल दर्पण में देखते हैं, वो हमारे आकार के समान है। मतलब हम मान लीजिए सेब को एक शीशे में देख रहे हैं, दर्पण में देख रहे हैं, तो वो सेब उतना ही बड़ा दिखेगा जितना बड़ा हमारे हाथ में है। प्रतिबिंब पार्श्व रूप से उल्टा बनता है। पार्श्व रूप से उल्टा बनता है मतलब उल्टा बेटा यहाँ ऐसा नहीं है कि हम तो जहाँ हमारा सर है वहाँ पैर हो गए, जो पैर है वो सर हो गया, ऐसा नहीं होता ना, ठीक है। ऐसे पार्श्व रूप से क्या ऐसे नहीं बनती फिगर, ठीक है, कि आपने ऐसे उल्टा देखा। पार्श्व रूप से उल्टा का मतलब ये है जो सीधा हाथ है वो उल्टा दिखाई देगा, ठीक है, और जो उल्टा हाथ है वो सीधा हाथ दिखाई देगा, ठीक है। जैसे अभी हमने ये हाथ देखा था कि अपने बाएं हाथ को ऊपर उठाया था तो दायां हाथ दिखेगा। जितनी दूर प्रतिबिंब दर्पण के पीछे उतनी दूरी पर बनता है जितनी दूरी पर वस्तु दर्पण के सामने होती है। प्रतिबिंब कहाँ बनता है? दर्पण के पीछे बनता है और उतनी ही दूरी पर बनता है जितनी वस्तु की दर्पण से दूरी होती है, ठीक है। जब आप दर्पण के सामने आकर खड़े होकर पीछे की ओर चलते हैं तो आपका प्रतिबिंब भी पीछे की ओर जाता है। तो मतलब जैसे अभी हमने यहाँ पर ये थर्ड स्टेप पढ़ा था कि अब दो कदम पीछे की ओर चले, तो जब आप दर्पण के सामने खड़े हो जाएंगे और उसके पी, और पीछे की तरफ दो कदम चलना है, ठीक है, तो क्या होगा, आपके जो प्रतिबिंब होगा वो भी दो कदम पीछे की, मतलब दो कदम नाप तो नहीं सकते, मतलब आपका प्रतिबिंब भी पीछे की ओर चला जाएगा। ऐसा प्रतिबिंब जो वास्तविक प्रतीत होता है लेकिन होता नहीं है, ठीक है। तो जो ये ऐसा प्रतिबिंब होता है जो वास्तविक प्रतीत होता है लेकिन होता नहीं है। अब आगे देखिए, आगे है यहाँ पर है क्रियाकलाप, एक कागज पर ए बी सी अक्षर लिखिए, जेड तक अक्षर लिखिए और एक समतल दर्पण की ओर कागज की को रखिए। अब आपको क्या करना है बेटा, अब आपको ना एक कागज पर ए बी सी डी इस तरीके से लिखना है, ठीक है, जेड तक लिखना है। और उसको क्या करना है, उसको शीशे के सामने ले जाना है और शीशे की तरफ इसका मुंह रखना है, मतलब ए का बी का। और आप देखोगे कि ये लिखा हुआ किस तरीके से आ रहा है, जैसे ए इस तरीके से आएगा, बी इस तरीके से लिखा आएगा, सी इस तरीके से लिखा आएगा, ठीक है। तो ये आपको अलग से लिखना है कि कैसे लिखा हुआ आ रहा है, ठीक है। अगला प्रश्न है, इस वाहन पर लिखा हुआ शब्द पढ़िए। ये जो वाहन है इस पर क्या लिखा हुआ है, तो देखो बेटा ये इसे लिखा है एम्बुलेंस। अगर हम इसे ध्यान से पढ़ेंगे तो ये लिखा है एम्बुलेंस, एम्बुलेंस, ठीक है, सी ई रह गया मेरा ये ई, ठीक है। तो ये है एम्बुलेंस, यहाँ लिख देती हूँ दोबारा मैं, एम्बुलेंस, ठीक है, ये है। अब ये जो एम्बुलेंस है ये बेटा उल्टा क्यों लिखा है? अब आप कहोगे मैम ये उल्टा क्यों लिखा है गाड़ियों पे, तो इसलिए लिखा है बेटा क्योंकि देखो अभी हमने पढ़ा कि जो प्रतिबिंब है वो पार्श्व बनता है, ठीक है ना। अभी हमने यहाँ पे पढ़ा था एक किसका करेक्टरिस्टिक्स की लक्षण जो पढ़े थे कि पार्श्व बनता है, ये रहा प्रतिबिंब पार्श्व रूप के रूप में उल्टा बनता है। तो देखो अगर ये उल्टा बना होगा तो इसके गाड़ी के आगे एक गाड़ी मान लीजिए जा रही है, तो आपने देखा होगा गाड़ियों में यहाँ पर शीशे लगे हुए होते हैं, ठीक है ना, जिससे पीछे की ओर की गाड़ी हमें दिखती है, ठीक है। तो गाड़ी में जो यहाँ शीशा लगा होता है ड्राइवर सीट के यहाँ पर, ठीक है, तो वो क्या करता है, ड्राइवर यहाँ बैठे हुए इधर से देख लेता है पीछे कौन सी गाड़ी आ रही है। अगर उसे ये दिख जाता है कि एम्बुलेंस आ रही है तो वो क्या करेगा, वो इस एम्बुलेंस को रास्ता दे देगा ताकि उसे रास्ता मिल जाए और वो फटाफट आगे निकल जाए, ठीक है। तो इसीलिए एम्बुलेंस को उल्टा लिखा जाता है ताकि आगे वाली गाड़ी को दिख सके कि पीछे एम्बुलेंस आ रही है और वो उसे रास्ता दे दे, ठीक है। अगला प्रश्न है, प्रकाश का परावर्तन क्या है? तो बेटा इसका उत्तर हमें यहाँ साफ साफ लिखा हुआ है, जब प्रकाश किरणें किसी वस्तु पर गिरती हैं तो वह टकराकर उसी माध्यम से वापस आ जाती हैं। प्रकाश की किरणों की इस प्रक्रिया को प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। तो ये हमारा फर्स्ट का आंसर हो जाएगा, ठीक है बेटा। अगला प्रश्न है, एक समतल द्वारा समतल दर्पण द्वारा बनने वाले प्रतिबिंब के आकार और वस्तु के आकार का अनुपात क्या है? तो बेटा अभी हमने ये भी एक लक्षण पढ़ा था कि समतल दर्पण द्वारा और प्रतिबिंब का आकार क्या होता है, समान समान ही होता है, ये पढ़ा था ना हमने। यहाँ देखिए ये रहा, ये रहा, जितनी दूरी वस्तु दर्पण के सामने होती, नहीं सॉरी, प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार के समान होता है, ठीक है ना। तो ये है हमारा पहला लक्षण था ना कि प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार के समान होता है। तो इसका उत्तर हम क्या लिखेंगे, एक समतल दर्पण द्वारा बनने वाले प्रतिबिंब का आकार और वस्तु का आकार का अनुपात समान होता है, यानी कि समान पर लिखेंगे समान है, समान होता है, ठीक है, समान होता है, ठीक है। अगला लिखेंगे, क्या हम एक दर्पण के अलावा किसी और वस्तु में अपना प्रतिबिंब देख सकते हैं? उनके नाम लिखिए। देखिए, अपना दर्पण के अलावा क्या हमें अपना प्रतिबिंब कहीं और दिखाई देता है? बहुत जगह दिखाई देता है। जैसे आप देखिए बर्तनों में आपको अपना प्रतिबिंब दिखाई देता है, है ना। बर्तन, आप कोई भी स्टील की चमकदार प्लेट ले लीजिए और उसमें आप देखिए आपको नजर आएगा, ठीक है ना। तो कई जो जिन कोई भी सतह जो चिकनी हो और प्रकाश की किरणों को परावर्तित करती हो उसमें हम अपना प्रतिबिंब देख सकते हैं, ठीक है। तो इसका उत्तर हम लिख देंगे, कोई भी सतह जो चिकनी है और प्रकाश की किरणों को परावर्तित करती है उसमें हम अपना प्रतिबिंब देख सकते हैं। जैसे बर्तन, पानी, पानी में भी आप देखिए खड़े हो जाइए तो आपको पानी में भी अपना प्रतिबिंब दिखाई देगा, है ना, चमकदार मेज। तो ये इसका उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एक कागज पर अपना नाम लिखें और उसे दर्पण के सामने रखिए। इस दर्पण में दिखने वाले अपने नाम के प्रतिबिंब को लिखिए। अब आपको क्या करना है, जैसे मान लीजिए आपका नाम है, आ, मेरा नाम, जैसे मैं अपना नाम लिख देती हूँ, यहाँ पे मेरा नाम है सोनिया, ठीक है। मैंने अपना नाम लिखा सोनिया, ठीक है, कागज़ पे लिखना है। फिर आप देखिए कि ये किस तरीके से नज़र आ रहा है दर्पण पे, जैसे एस ऐसे नज़र आएगा, ओ ऐसे नज़र आएगा, एन कुछ इस तरीके से नज़र आएगा, ठीक है। तो आप ये देखिए कि ये दर्पण में किस तरीके से नज़र आता है और उसको कागज़ पर आपको लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पे बेटा इस तरीके से आपको जो दर्पण में दिखाई दे उस तरीके से पहले अपना नाम लिखेंगे और जो दिखाई दे प्रतिबिंब में वो उसको यहाँ पर नीचे लिखना है, ठीक है बेटा। तो इस तरीके से यहाँ हमारी worksheet कंप्लीट होती है। अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ उन्हें लाइक कर दीजिए। So stay tuned for more videos, till then bye bye.